भारत माता की जय करना हिंदुस्तान के अंदर अगर विपक्ष को खराब लगता है तो मुझे लगता है क्या यहाँ पाकिस्तान की जय किया जाए?
नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में चुनावी घमासान जारी है और लगातार बिहार में नेता, जो विपक्ष के नेता हैं वो सत्ता पक्ष के नेता को घेरने में लगे हैं, साथ ही साथ जो सत्ता पक्ष के नेता हैं वो विपक्ष को घेरने में लगे हैं। आपको बता दें, इसी कड़ी में पटना में केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने विपक्ष को घेरा है, महागठबंधन को घेरा है, महागठबंधन के नेताओं को घेरा है और साथ ही साथ महागठबंधन को घेरते हुए अश्विनी चौबे ने कहा है कि भारत माता की जय बोलना अपराध है क्या? अगर विपक्ष को इस चीज़ से तकलीफ है तो हम क्या कहें। साथ ही साथ उन्होंने महागठबंधन को घेरते हुए बहुत कुछ कहा है जो आपको हम इस वीडियो में भी आपको सुना रहे हैं। आप इस वीडियो में देखिए कि अश्विनी चौबे किस तरीके से महागठबंधन को तार तार कर रहे हैं।
भाई, अगर भारत माता की जय करना हिंदुस्तान के अंदर अगर विपक्ष को खराब लगता है तो मुझे लगता है क्या यहाँ पाकिस्तान की जय किया जाए? विपक्ष को तब अच्छा लगेगा। ये विपक्ष हमारा मुद्दा तय करेंगे, विपक्ष प्रधानमंत्री का मुद्दा तय करेंगे। ये पता नहीं विपक्ष जो है ये पूरी तरह से हम कह सकते हैं कि इनका बुद्धि और विचार दोनों भी खत्म है। वो जनता को पूरी तरह से गुमराह कर रहे हैं। बेरोजगारी का मुद्दा, बेरोजगार को रोजगार देने का काम हमारी सरकार ने किया है।
तो सुना आपने किस तरह अश्विनी चौबे ने कहा है कि महागठबंधन को उन्होंने निशाना साधते हुए कहा है कि प्रदेश की जनता को NDA की सरकार ने उनका भला किया है, साथ ही साथ उनको रोजगार दिया है और केंद्र सरकार की भी उन्होंने जमकर तारीफ की है। अब आपको बता दें कि दो चरण के मतदान जो है वो बिहार में खत्म हो चुके हैं, जो कि 28 अक्टूबर को पहले चरण का मतदान था और 3 नवंबर को दूसरे चरण का मतदान। अब तीसरा और आखिरी चरण का मतदान बाकी है, शेष है, जो कि आगामी 7 नवंबर को किया जाएगा और उसके बाद 10 नवंबर को बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे घोषित किए जाएंगे और 10 नवंबर को पता चलेगा कि बिहार में आखिर सरकार किसकी बनेगी। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए NATION NEWS को। धन्यवाद।